आपने पहले वाले क्लास में देगी लिया होगा सारा डिस्क्रिप्शन तीन टैप्स के अधिर्ट्रोपिक नूट्रिशन होता है तो उसमें सबसे पहले प्वान है और दूसरा एक्जाम्बल लियागा परमेशन का, और अमीबा में दूनों में कमन क्या है कि दोनों भी युदि कैसी लिया ओर अपना नूट्रिशन गाज है तो अब ये युदि कैसे लिए अपना नूट्रिशन तो इसको हम नेखेंगे अभी बाद वह वह different shape नहीं है जब कि पहला mission बहुत रिजनाइट शेफ होता है आप सभी को मालू होगा यह वाला जो बाद होता है को गएंगे mouth part अब आपमीबा जो है उसके पास क्या होता इट contains pseudopolia इसके जो होते हैं क्या होते है सुदोपोडिय अब realm सुदोपोडिय कोइद Ocean life कि अपने अपने इक्स चैंशन सोई कोПр environ चैंख है है ऑपने क्षेश्चन सई है वbreak आगा अगर रेशो आता है और एक फ Dow care को पूरी तरह से केपचर कर लेता ही अई अगत तो इस तरीके से फूट मॉलिक्ली को पूरी तरह से केपचर कर लेता है यह और हिलक अब अब केप्चर करने के बाद क्या होगा यह जो पार बन जाएब हमeseडिय के फूड वैक्षिंग कि यह बन जाएगा फूड वैक्यूल अब फूड वैक्यूल बरने के बाद क्या होगा है हापर डाइजेश्ट प्रोसेस होगा जो भी डाइजेस्टेट फूड है वो कहां पे जाएगा सीध्या अमिवाग के अंदर देख यह होगा है नूक्लियस पार जो कि हर पार्ट हर सेल प्रिजेट था और एक यहां पर आ जाता है फूड पार फूड वैक्यूल राइट यह फूड वैक्यूल जो है यह कहां से है डाइजेस्टेट फूड अलेकिन जो अंडाइजेस्टेट फूड है वो सेल सर्फेस से वापस इजेस्ट हो जाता है निकल जाता है ठीक है फिर यह पास अदेलों आमिबा क्या करता है अमिबा के पास होते हैं उसके extension pseudopodia तो यह pseudopodia क्या करते हैं अपने food molecule को capture करते हैं और capture करने के अदे एक food vacuum बना ले देवाला जो part है क्या बन जाएगा food vacuum part अब food vacuum part क्या करेगा उसको digest करेगा और उसको digest करने के बाद में simpler form जो है उसका absorb करेगा जो यहाँ पर digest वा उसको simple form का absorb कर दिया लेकिन जो part digest नहीं हो पाता है food का वो part क्या करेगा cell surface अपस उसको क्या कर देगा digest कर देगा निकाल देगा ठीक है तो इस तरहिके से अमिबा जो है अपना nutrition लेता है लेकिन पैरा mission जो इसका तो यहां से तो नहीं ने पाएगा यहां से नहीं ने पाएगा सुड़ो पडिया क्या करेगा आजु पाजु से नहीं से भी capture कर सकता है और एक सुड़ो पडिया दो सुड़ो पडिया नहीं होते है चार भी हो सकते है छे भी हो सकते है तो अब पैरा mission क्या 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 क् extension called as cilia okay तो इस cilia क्या करता है move करता है अगर मारते हैं यहां food particle आया तो वो क्या करें का move कराएगा कहाँ पर माउथ पाड़ के पास okay माउथ पाड़ के पास मैं move कराएगा और फिर यहां से वो digest होगर के absorb होगा तो इस तरीके से जो अलग-अलग microorganism से सारी चीजी होगी अभी सारे और अरगनिजम नहीं होते है एक जैसे हैना सबके functioning अलग-अलग है जो simpler है यह अपने cell surface से एड़ाप करें जैसे कि अमीबाब यह particular mouth pore से ही food को ingest कर सकता है वैसे ही अलग-अलग होते हैं जैसे हाईयर सिस्टम जिसके तुरू हुमन जो है अपना nutrition complete कर सकते है तक अब nutrition in human being में हमको सबसे पहले समझे था होता है कि कौन से system के तुरू होता है that is called as digestive system तो digestive system को हम समझेंगे digestive system जो है वो पहले divided होता है दो इसमें digestive system is divided into two elementary canal and accessory gland right elementary canal, accessory gland दो इसमें होता है elementary canal के कौन से कौन से पार्ट है तो इसमें है mouth, isophagus, stomach, small intestine, large intestine rectum, anus these all are the part of elementary canal और जो है accessory gland, SEC gland में की gland होती है पहला liver, pancreas और next है हमारा salivary gland तो इसमें पार्ट को हमको समझना होगा सबसे पहले हम समझेंगे digestive system, digestive system is divided into two types first is elementary canal, second is accessory gland elementary canal मतब main digestive system जहां पे digestion का पार्ट होता है जो कि है mouth, isophagus, small intestine, large intestine, large intestine, rectum anus और जो accessory gland है, accessory gland का मतलब समझें जिसे हम दुकानों में जाते है कई सारी दुकान देखते है उस वेडिंग भी रिखा होता है mobile and accessories right, computer and accessories, car and accessories तो accessory मतलब क्या? helpful part जिसे computer and accessory यह है तो computer and accessory में अगर हम computer का कोई cover लेते है तो वो क्या हैगा? accessory mobile का cover लेते है, screen guard लेते है तो screen guard क्या है? accessory मतलब helpful part okay, accessory gland का मतलब क्या होगा? helpful part which helps in digestion तो 3 gland है यहाँ पर liver, the largest gland, pancreas, पॉसादावे gland इसको हम आगे detail पर देखते है तो सबसे पहले हम देखते है elementary canal, elementary canal ने सबसे पहले दिया है part दिया है mouth okay, so mouth देखते हैं अब पूरा पाड़े है तो start करता है mouth okay, mouth mouth के लिए समझता है तो सबसे, mouth में 3 चीज़े बहुत important है okay, mouth में होता है teeth tongue and saliva okay, saliva का saliva यहाँ हम आपके पढ़ेंगे mouth में 3 पार हम याद रटने के लिए है teeth, tongue, saliva teeth क्या करेगा तो जो बड़े-बड़े food के molecules को छोड़े-छोड़े food के molecules में convert करने का काम किसका है teeth का okay, तो यह क्या करता है mechanical digestion which converts larger food molecules into smaller food molecules किसका काम है teeth का, tongue next part, tongue जो है वो क्या करेगा test कराने का काम करेगा जो food हम खा रहे है उसका test कैसा है as well as second function tongue का क्या होगा to mix saliva with food saliva का food के साथ में mixture करने का mix करने का जो काम है वो किसका है, tongue ठीक, तीसरा जो काम है saliva saliva का का काम होता है chemical digestion का मतलब digestion of food तो saliva क्या करता है its secrets and enzyme called as salivary amylase अब enzyme जो कि आमने पहले भी चाप्र में देखा है enzyme means it is a biocatalyst which increases the speed of reaction यहां पर कॉनसी reaction हो रही है कि जो starch molecule हम खाते है जो starch हम खाते है यह starch को simple carbohydrate मतलब glucose बें करवर्ट करने का जो काम होता है वह किस का होता है salivary amylase का मतलब digestion starts from mouth okay digestion starts from mouth okay तो पहला पार हमने यहां पर देख लिया mouth पर 3 जीजे जार रही होती है 3 tongue saliva mechanical digestion जो की बड़े food molecule को smaller food molecule पर convert करेगा tongue, tongue के दो काम होते है test करने का दूसरा mix करने का और 3 saliva saliva का काम होता है it converts its secret salivary amylase which converts charge into simpler carbohydrate not directly into glucose वो simpler carbohydrate में convert करने कोशिश करता है next part होता है isophagus ठीक है isophagus isophagus क्या करेगा isophagus में start होता है paristaltic moment paristaltic moment paristaltic moment का paristaltic moment का rhythmic contraction and relaxation rhythmic contraction मतलब पहले उपर काइट contract होगा तो नीचे का relax है फिर नीचे आएगा contract करेगा relaxation contract relaxation contract relaxation मतलब जो food bolus हमने खाया है जो खाना हमने खाया है उसका bolus बन गया मतलब पुरा बोला बन गया आखरी तक जाते जाते है मतलब चीविंग करते है अब जो food molecule है उसको आगे पास करने का मतलब यहां से इसोफेगस से लेकरके लास्ट पार्ट एनस तक जो पार्ट होता है यहां तक जो moment से food molecule आगे आगे पास होता है वो कौनसा moment है peristarting moment मतलब rhythmic contraction of smooth muscle यहां के smooth muscle होती है digestive system में तो वो smooth muscle rhythmic contraction and relaxation से food molecule को आगे आगे पास करते जाता है स्टार्ट कहां से हुआ इसोफेगस से तो इसोफेगस से काम क्या है कि माउट को food है वो कहां तक लाना stomach next part is our stomach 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 में आने के बाद stomach में आने के लिए embry होता है that is called as spincher spincher क्या करता है जो food molecule उपर से आया है उस food molecule को वापस से back ना जाए इसके लिए आप एक दर्वाजा होता है that is called as spincher that spincher prevent the back flow of food into the isofagus जो food एक बाद स्टमक में आ गया वो food वापस से isofagus में नहीं जा सके इसको prevent करने के लिए वहाँ पर क्या होते है दर्वाजे होते है that is called as spincher okay फिर उसके याद में जब food यहाँ पर आ गया यहाँ पर भी तीन चीज़े याद रखने माले है स्टमक में तीन चीज़े याद रखने माले है क्या के याद रखना है एक है acid that is called as hydrochloric acid second enzyme that is pepsin और third is mucus तीन चीज़े याद रखेंगे तो पुरा स्टमक याद हो जाता है ठीक है स्टमक बहुत important part होता है अब स्टमक में क्या होता है hydrochloric acid it is secreted from gastric gland okay next is अब hydrochloric acid का क्या-क्या effect है क्या-क्या function है सबसे पहले तो जो भी हमारा food molecule है उसको decompose करेगा decomposition of our food molecule ताकि जो food है वो easily digest होगे आने वाले parts में अगले जो parts है उसमें food जो है वो easily क्या हो सके digest हो सके ठीक उसके बार में second जो भी microorganisms उसको kill करना है जितने microorganisms enter करेंगे food की वज़े से वो food से जितने microorganisms रहेंगे उसको मारने का काम जो होता है hydrochloric acid का फ़र जो function होता है इसका वो क्या होता है activation of this enzyme that is called as pepsin तीन काम है ना पहला तो food को decompose करेगा ताकि आसाने से digestion हो सके second जितने microorganisms रहेंगे उन सब को क्या करना है मारना है और तीसरा इस enzyme को activate करना है कौन साइंज है pepsin अब काम देखेंगे pepsin का pepsin क्या काम करता है it digest protein it digest protein into simpler form that is called as amino acids that is amino acids ठीक है simpler form में करवट करता है समय में है दोनोगा काम एक है hydrochloric acid जो की 3 function बता रहा है hydrochloric acid मतब acidic medium रहेगा तभी कौन काम कर सकता है pepsin काम कर सकता है अब pepsin का काम होने क्या mucus अब हमको एक question आता है कि sir अगर पेट में acid है और वो भी concentrated acid है तो क्या पेट के से जलेगे नहीं विल्कुल जलने चाहिए और जलते भी है अगर hyper acid condition होती है मतलब इन च्वाड acidity होती है तो फिर ulcers होते है मतलब छाले आते है क्लियर तो क्या यह रूज हमारे body में होता है acid तो क्या जलते है हमारे cell मारते है तो मैं कहुंगा उसको prevent करने के लिए यहां पे क्या होता है mucus मुकस क्या करता है उसके ऊपर कोटिंग बनाता है क्या बनाता है मुकस की कोटिंग होने के वाज़े hydrochloric acid will not directly affect to the cell hydrochloric acid will not directly affect to the cell जिस वज़े से हमारे cell क्या हो जाते है protected रखे मतलब यह mucus का का क्या है to protect our stomach cells from hydrochloric acid ठीक है तीनों का function समझना है stomach, stomach में 3 जीज़ी याद रखनी है hydrochloric acid, pepsin, mucus hydrochloric acid के function pepsin का का काम होता है to digest enzyme pepsin is a enzyme which digests protein into amino acids next is mucus mucus का क्या होता है mucus जो होता है protect करता है stomach के cells को ठीक है उसके बाद में आता है next part small intestine हमार नेक्स पाट का चाल हो रहा है dodenum, jejunum, ileum इतना हमको description NCRD पे नहीं दिया है reference book में देगा small intestine में होता क्या है यह पहला पाट होता है dodenum, फिर बड़ा सा पाट होता है jejunum, और फिर छोटा पाट होता है दूसरा हमारा pancreas ठीक है, liver जो होता है और यहां पर में लिटाता हो liver liver क्या करता है liver secrets bile juice liver क्या पना रहा है bile juice store करता है bile juice कहा store होता है कहा? यहां, गॉल गैडर और यहां से डख नहीं कलता है ठीक है वहां से डख नहीं कलता है मतलब bile juice जो है वह इस डख से इस डख से कहां पर आता है small intestine लेगिन आते आते इसको एक और junction लगता है जो होता है यहां में pancreas यह है pancreas pancreas is present at the junction of stomach and small intestine अब यहां पर pancreas होता है pancreas क्या करता है एक juice बनाता है pancreas एक तो समझ देजिए pancreas जो यह endocrine gland भी है और exocrine gland भी है यह endocrine gland क्या है और exocrine gland क्या है अपन आगे control and coordination chapter में देखेंगे इसको हम समझ देए pancreas pancreas क्या करता है juice secret करता है that is called as pancreative juice pancreatic juice pancreative juice के अंदर enzymes होते है कौन से कौन से enzymes होते है एक होता है amylase एक होता है lipase एक है amylase amylase depends on tripsin यह 3 enzymes होते है और यह 3 enzymes क्या करेंगे डाइजस्ट करेंगे लेकिन इसके लिए condition चाहिए यह 3 enzymes को काम कर पाएंगे ऐसे सिर्फ 3 enzymes में बहुत सारे enzymes secret होते हैं लेकिन यह 3 major enzymes है लेकिन इसकी condition है कि यह सिर्फ basic condition में मतलब alkaline condition में ही काम कर सकते है अब हमारा food यहां से यहां पर आ रहा है food is coming from stomach तो उसमें क्या होगा acid तो acidic condition में आएगा तो यह enzyme काम नहीं कर पाएंगे तो इमको क्या चाहिए basic condition that basic condition is provided by by juice ठीक है यहां पर यहां बनाता हो यहां पर लीवर है लीवर से गॉल्बेडर है गॉल्बेडर से एक ट्यूब आया है बदर डख है और डख से juice आया कौनसा है by juice फिर यहां पर pancreas है pancreas है pancreas से डख निकला इसको बले कि pancreatic pancreatic इसमें pancreatic juice जाएगा और यह जो है यह काई में एंटर करेगा भी small intestine देखो दोनों juices एक साथ mix हो करके कामते चारा है small intestine अब ध्यान देने वाली बात क्या है कि pancreatic juice को काम करने के लिए कुनसा environment चाहिए alkaline environment and that alkaline environment is given by bile juice ठीक है तो फिर question आता है bile juice do not have any enzyme bile juice do not have any enzyme how it helps in digestion तो उसका answer क्या रहना चाहिए अभी कि bile juice के अंदर enzyme तो नहीं है but it provides the environment for for the pancreatic enzymes to work bile juice use alkaline environment for working of these enzymes okay इसके साथ साथ में bile juice का और एक काम होता है कि bile juice के अंदर होते bile salt bile juice के अंदर होते bile salt bile salt क्या करेंगे that makes emulsification emulsification का मतब क्या होता है कि जो हमने fats खाया है जो हमने क्या खाया है fats उन fats को fats के बड़े-बड़े molecules है उनको छोटे-छोटे molecules बनाने का काम जो होता है किसका होता है bile source को उसको आम आके और देखेंगे ठीक है तो अब यहाँ पर आते है stomach stomach के अंदर हमने देख लिए small intestine small intestine में 2 juice आए एक होता है अपना bile juice जो की alkaline environment देता है एक होता है pancreatic juice जिसके अंदर enzymes होते हैं काम करने के लिए ठीक है amylase enzyme, lipase enzyme and trypsin enzyme कहां पर हो जाना है small intestine में amylase का काम क्या है saliva में saliva में amylase था उसको क्या बोलेंगे salivary amylase यहां पर हम बोलेंगे pancreatic amylase same time है जो भी calvoidrate है starch starch को क्या में convert करना है glucose में complex substance into simpler substance फिर उसके बाद में यह जो है tripsil okay tripsil का क्या आपने एड़ा जो stomach में digest नहीं हो पाया जो stomach में digest नहीं हो पाया होगा small intestine में amino acids में कौन काम करेगा चोड़े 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 molecule से उसमे कौन काम करेगा lipase enzyme और उसको काय में convert करेगा fatty acid and glycerol हमने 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 जो carbohydrate खाया उसको amylase ने digest का लिया जो हमने जो protein खाया उसको स्टमक में pepsin ने digest किया और small intestine में trypsin ने digest किया उसके लाद में fats खाया है fats वह fats को पहले bile salt ने बड़े-बड़े fat के molecule को छोड़े-छोड़े foyer के molecule में convert किया that is called azimalsification और जो छोड़े-छोड़े fat के molecules उसको lipase enzyme ने digest किया into fatty acid and glycerol में मतब अब पूरा digestion हो गया अब digestion हो गया तो उसके बाद क्या होगा अब digestion के बाद में क्या होगा absorption ठीक अब मैं इसके आगे लिकाल रहो अब small intestine में सारा digest हो गया ठीक है small intestine में सब कुछ digest हो गया अब उसका क्या होगा absorption इसके आजवाज़ में होती है blood vessels क्या होती है इसके आजवाज़ में blood vessels वो जो भी हमारा digest हुआ है वो blood vessel में क्या होगा absorb through villi अब जो small intestine है small intestine में होती है villi finger-like projection present in small intestine called as villi अब क्या होता है जो भी simpler food है simpler food एक में फिर बता दो आपको simpler food कौनसा कौनसा है जो star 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 में कनवर्ट होगया glucose में जो हमारा protein था यह कानी का में कनवर्ट होगया amino acid में तो यह जो converted form है और जो fats है यह fats का में कनवर्ट हो हमारा fatty acid or glycerol में जो भी हमने vitamins खाय जो भी चीज़े क्रता है सारा का सारा क्या होगा digest digest absorbed absorbed की स्कितर होगा wrapped amino acid amino acid blood vessels glucose क्या blood vessels इस सारा का सारा यहां से चला जारेगा और पूरे body में circulate करेगा लेकिन जो हमारा fatty acid है ये blood vessel में नहीं जाएगा ये lymph vessel में absorb होता है काई मी काता है lymph vessel जैसी blood vessel होती है वैसे ही क्या होते है हमारे body में lymph vessels होती है वो भी विलाए के अंदर percent होता है और विलाए से absorb करता है सिर्फ fatty acid ठीक है? जो भी glucose है amino acid है वो काई में absorb होगा? ब्लड में लेकिन जो fatty acid हो काई में absorb होगा? लिफ vessel में अब लिफ vessel क्या है तो हमें transportation वाले topic में अच्छी से पढ़ेगे इसी जप्तर में थोड़ा आटे दिया है वहाँ से absorb होगा अब absorb होने के बाद में पूरे body में क्या होगा है? circulate अब small intestine के बाद में small intestine जो होता है small intestine का aid होता है small intestine का aid हो रहा है यह पर यहाँ से चाल होता है large intestine है сейчас large intestine अब small intestine length में बड़ा है दैमेटर में चोटा है इसने होसो को बोते है small intestine large intestine diameter में बोटा है इसने होसो को बोते है large intestine तो यह वाला यह पार्ट होता है यहाँ इसको बोते है ci-c erase part और यहां से एक part extension होता है इस वेस्टिजियल और इंग उसका कोई फंक्शन नहीं है अब क्वेश्चन आएगा कि अगर इसका काम नहीं है बॉडी में तो है क्यों ओके तो इसका एंसर है कि अपेंडिक्स जो है यह हमारे पूर्वश्टे उन में एक्टिव था क्यों एक्टिव था क्यों कि वो लोग अनाज वो खाते थे हमने एक पड़ा है कि प्लांट की स्यल जाएक की बनिये है तो अगर हम फूर्वश्ट जो है वो अन्कुक्ख फूर्वश्ट खाते है मतलब हमारे बॉडी में क्या जा रहा है सेलुलोश सेलुलोश को डाइजेस्ट करने के लिए अप्मेंडिक्स क्या यह नहीं है इस वज़े से इसको बुला जाता है वेस्टिजिल और आज भी यह और वर्किंग में है वर्किंग में नहीं है इस वज़े से इसको बोला जाता है जो raw food खाते हैं कच्छा food खाते हैं जैसे कि monkey हो गया, buffalo हो गया, cow हो गया, goat हो गया इन animals में यह food यह appendix जो है यह working state में और humans में यह working state में नहीं है इसलिए इसको बोलते वेस्टिजियल और ठीक है अब small intestine में question आता है कि small intestine की length जो है वो herbivores में बड़ी होती है और carnivores में छोटी होती है they used to eat plant plant is made about cellulose जिसको time ज्यादा लगता है उसको time ज्यादा लगता है काई के लिए for digestion अब time ज्यादा लगेगा तो उसमें small intestine में digestion के time बढ़ जाता है इसलिए small intestine की length क्या होती है ज्यादा होती है और carnivores में जो carnivores है carnivores जो है वह सिदे सिदे दूसरे animals को खाते है इसलिए उनमें digestion की लिए time कम लगता है Okay उनके cellulose वाला part खाते नहीं है तो इसलिए उनमें digestion का part slow होता है जदी सी होता है fast होता है कार्वी वोर्स की जो स्मॉल इंटेस्टाइन के लिए इंटेस्टाइन के लिए वह क्या होती है कम होती है और हर्वी वोर्स की जो इंटेस्टाइन के लिए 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 इंटेस्टा convert करते हैं जब वो simple food convert हो जाता है फिर वो क्या होता है एब्सॉर्ब थ्रू विला है उसमें glucose और protein वो blood vessel में absorb होता है सिर्फ fats जो है वो काई में absorb होता है lymphocles यह उसके बार अब जो फूड है वह आगे आगे पास हो रहा है कुछ से moment प्रिस्टार्टिक मोमेंट जो फूड हो आगे आगे पास होता है कहां पर आता है large intestine में जो भी food हमारा undigested है जो digest दे हुआ वो सारा का सारा कहां पर आ गया लाज इंटेस्टाइम में सिर्फ और सिर्फ अब absorption होगा तो water और minerals का अब कोई food absorb होगा नहीं digest होगा नहीं अब लाज इंटेस्टाइम में होता क्या है जो भी undigested food है वो आ गया है लाज इंटेस्टाइम ऐसा होता है लाज इंटेस्टाइम जो भी food है हमारा वो यहां पर आ गया और food यहां पर आने की बात में लाज इंटेस्टाइम में सिर्फ मैंने आपको बता है absorption इसका होता है water और minerals का फिर यहां पर लाज इंटेस्टाइम में हमारे यहां बोडी में क्या होते है क्या करते है उसको decay and decompose करते है और उसको store करते हैं हमारे fecal matter को अब fecal matter में fecal matter जो है वो पास होते जाता है कहां से लाज इंटेस्टाइम से कहां पर आ जाएगा रिक्टम अनस तक रिक्टम तक पर बेरिस्टाटिक जैसे मूमेंट बढ़ती है जो अनस है उसको क्या कर देता है eliminate कर देता है निकाल देता है ejection बोल देखे इसको समझे मैं है that process is called as ejection वो उसको निकाल देता है clear microorganism acts on the undigested food material and this undigested food material have will have the foul smell due to the decomposition of microorganism और यह क्या हो जाता है धिरे दिरे परिस्टाटिक मूमेंट के थ्रू रेक्टम अनस के रिक्टम अनस के रिक्टम बाद में क्या हो जाता है element हो जाता है this is all about digestive system start strong mouth to anus mouth में तीन पार्ट हुंको पढ़ना है तीन तंग सभाईवा इसोफाइगस में परिस्टाल्टिक मूमेंट स्टाट होता है stomach में तीन चीजें हो को याद रखनी है stomach से उपर स्पींचर है stomach के बाद में स्पींचर है stomach में तीन चीजे HCL, Pestynal, Mucus तीनोगा हमने function देगा है stomach के बाद में small intestine शूर होता है small intestine में दो main juices आते है पहला juice होता है हमाला bile juice दूसका juice होता है pancreatic juice जो अपने देख लिया है तीसरा और एक juice बनता है जिसको बनते है intestinal juice जो की other चीजों को digest करने में help करते है फिर intestine small intestine से juice के रखन के पुरा digest होके absorb हो गया absorb होके blood में गया पुरा काम करते है उसका pickle matter बनते है जो हो क्या हो जाता है eagast हो जाता है body से ठीक है अब हमने accessory glands भी देख ली साथ में liver भी देख लिया और pancreas भी देख लिया liver secrets bile juice whereas store in gallbladder store only in gallbladder और उसके बाद में pancreas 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 के बनाता है pancreatic juice एक और होनारा SSA gland है हमारा salivary gland salivary gland का काम क्या है saliva secret करना mouth में saliva secret करना ठीक है तिनों भी देख लिया हमने elementary canal और यहां पर SSA gland दोनों का भी function पढ़ लिया है इस तरीके से nutrition होता है human beings में अब हम देखेंगे dental caries dental caries बहुत चोटा topic दिया है अब यह चोटे से topic में क्या बताया है कि dental caries के साथ plague कैसा बनता है मतलब दाद में कीडा कैसा लगता है तो एकदम simple है हमारे तूत होते है जब हम food खाते है तो यहां food molecule क्या बताता है attachment अब जैसे यहां पर food molecule लग गया और आटेसरा को रगekkया यहां पर ऐगे बैक्टेरिया एक करते हूं कॉञका करना है बैक्टेरिया क्या करता इसको करते है अब जैसे मैं आपो यहना मिलाता है यहां पर भी ध्यान होगे सुबरहटे háp मिलाती है लग रोताち ओ起 और रर यह तो यह करेगा और वहां के जो भी आयन से उसको निकालते रहेगा यहां से रिमुक नहीं करेगा इस हची वहां पर बैक्टेरिया ञपना होते जाएका भी सबूर्स अब है सबसले किल смघख यहुह और अदनी में सबूरेक रोख यहां पर नहीं सबस्ट और प्रॉस्क प्रोफ से नहीं खुग क्लिर यहां पर जो हमारा माउथ ही यह बचने के Engang करता है। क्या करता हैu neutralizes the acid लेकिन क्या होगा एक बार यहाँ पर प्लेग लग गया तो प्लेग लगने के बाद में बैक्टेरिया यहां पर जम जाएगा बार जमने के वज़से नीचे-नीचे वह करते जाएगा मतब फिरन जो है वह बढ़ते जाएगा नीचे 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 अंदर डीब होते जाएगा क्लियर क्यों हो रहा है क्योंकि हमारा सलायवा यहां तक नहीं पहुछ पाता है नॉर्मली इसने यह तोड़ा सा डीब होते जाता है देंटर कैरीज जंदर नीचे जो पी एच है मतब जो आसीड है वह 5.5 से नीचे होना शुरू हो जाता है